एक और बड़ी खबर आपको बताएं, LAC पर तनाव कम करने की कोशिशें लगातार जारी हैं और इसी में Chushul में कोर कमांडर स्तर की जो वार्ता है वो जारी है। भारत चीन के बीच में ये आठवें दौर की बैठक है। भारत के प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व लेफ्टिनेंट जनरल PGK Menon कर रहे हैं। इस वक्त ये बड़ी खबर Chushul से इस वक्त आपके लिए। LAC पे जो तनाव जारी है उसको कम करने की कोशिश भारत की तरफ से लगातार की जा रही है, लेकिन 7 दौर की जो वार्ता रही वो विफल रही। आज आठवें दौर की वार्ता इस वक्त जारी है। LAC पर तनाव कम करने की कोशिशें जारी हैं, लेकिन ये साफ कह दिया गया है कि अब किसी भी तरीके के डायलॉग्स के लिए हिंदुस्तान तैयार नहीं है, क्योंकि बार बार चीन की तरफ से डायलॉग दिए जाते हैं, डिलीवर किए जाते हैं, मंच पे आता है वो, टेबल पे बैठता है, बातें करता है, लेकिन वो पीछे हट जाता है। चीन खबरदार, हिंद की सेना इस वक्त पूरी तरीके से तैयार, ये बता दिया गया। LAC पर तनाव कम करने की कोशिशें अब भी जारी। और एक और बड़ी खबर इसी से संबंधित बताते हैं, भारत चीन की बैठक के बीच में सीडीएस की दो टूक, सीडीएस bipin rawat ने चीन को कड़ी चेतावनी दी। क्या कहा वो बताते हैं। LAC पर किसी तरीके का बदलाव मंजूर नहीं, आप अंदाजा लगा सकते हैं LAC पर किसी भी तरीके का बदलाव मंजूर नहीं है, यानी कि विस्तारवादी नीति के तहत जो चीन आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है उस पर भी जरा भी सहमति नहीं होगी। चाहे वो रेल नीति की हम बात कर ले, उसको लेकर के स्पष्ट किया गया LAC पर किसी भी तरीके का बदलाव मंजूर नहीं करेगा हिंदुस्तान। सीडीएस ने यह तल्ख कह दिया है और चीन को चेताया गया है बार बार भारत की तरफ से, लेकिन एक बार फिर यह सीधे तौर पे संदेश दिया गया चीन के और भारत के बीच में जो बैठक चली सीडीएस की दो टूक की, bipin rawat ने यह कहा कि LAC पर किसी भी तरीके का बदलाव बिल्कुल भी मंजूर नहीं है।
The situation along the line of actual control in eastern Ladakh remains tense, and the PLA is facing unanticipated consequences of its misadventure in Ladakh because of the Indian Defense Forces' firm and strong response. Our posturing is unambiguous. We will not accept any shifting of the line of actual control. In the overall security calculus, border confrontations, transgressions, and unprovoked tactical military actions spiraling into a larger conflict cannot therefore be discontinued or discounted. On the other hand, the unabated proxy war in Jammu and Kashmir being leased from Pakistan, vicious anti-India rhetoric on the social media, and efforts to create social disharmony within our country have taken the India-Pakistan relations to a new low.
The surgical strikes post-Uri terror attack and the Balakot airstrikes have delivered a strong message that it no longer enjoys the impunity of pushing terrorists across the line of control under the nuclear bogey. The new Indian template has injected ambiguity and uncertainty in Pakistan.
Zee Media संवाददाता सिद्धांत सिब्बल जुड़ चुके हैं इस खबर पर और ज्यादा जानकारी के साथ। सिद्धांत, सीडीएस की ये दो टूक LAC पर यह कहा गया कि मुंहतोड़ जवाब देंगे और विस्तारवादी नीति तो चीन भूल जाए। उम्मीद करते हैं कि कुछ तो समझ आए चीन को अब।
जी, स्ट्रॉन्ग कमेंट्स हैं सीडीएस के दोनों चीन और पाकिस्तान दोनों के लिए। और चीन की अगर बात कर लें तो कड़े तौर पे उन्हें ये जो शब्द यूज करा है मिस एडवेंचर, मेरे ख्याल से पहली बार ऐसा शब्द यूज करा गया है किसी high profile top level Indian leadership का।
जी
और इसके अलावा अगर पाकिस्तान की बात कर लें तो उनने जिक्र करा बालाकोट का स्ट्राइक और जो हुआ था उरी के बाद जो स्ट्राइक हुए थे, और कहा कि कहीं ना कहीं एक नया नॉर्मल सेट हुआ है जिसकी वजह से अब पाकिस्तान को दो बार सोचना पड़ता है कि अगर वो क्रॉस बॉर्डर टेरर में इंडल्ज करें।
सिद्धांत, लेकिन यहां चीन को सीधे ये कहना है दर्शाता है कि चीन को यह मैसेज देने से पाकिस्तान शायद ये जान जाए और सीख जाए कि चीन को बख्शने के मूड में भी भारत नहीं है, तो पाकिस्तान को तो पहले ही दो बार दिखा चुका है उसका हश्र क्या किया है हिंदुस्तान ने।
जी, चीन की अगर बात कर लें तो आज मैं आपको बता दूं इस वक्त बातचीत चल रही है military level conversation, RP military level conversation, और ये जो कमेंट्स आ रहे हैं उसमें सीधे तौर पर सीडीएस ने कहा सिचुएशन टेंस है, यानी सिचुएशन एस्केलेट भी हो सकती है अगर चीन बाज नहीं आया, क्योंकि कहीं ना कहीं चीन ने जो अपनी कंसोलिडेशन करी हुई है फिंगर 4 से लेकर फिंगर 8 तक नॉर्थ बैंक पैंगोंग लेक में, वो कहीं ना कहीं अभी तक कोई मूवमेंट नहीं हुई है और उसको लेके कहीं ना कहीं यहाँ पे कंसर्न्स इंक्रीज हो रहे हैं।
जी
और अगर चीन नहीं वहां से रिमूव होता तो कुछ ना कुछ एक्शन हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, किसी भी लेवल पे हो सकता है, मिलिट्री पे भी हो सकता है, डिप्लोमेटिक फ्रंट पे भी हो सकता है। हमने ग्लोबल कंसेंसस देखा है एक तरफ से बन रहा है।
जी
इस वक्त मैं आपको बता दूं मालाबार एक्सरसाइजेज हो रही है, आज तीसरा दिन है मालाबार एक्सरसाइजेज का, ऑस्ट्रेलिया, यूएस, भारत और जापान के बीच।
सिद्धांत, इस मीटिंग में चीन का रवैया कैसा है? bipin rawat ने तो ये स्पष्ट कर दिया है कि कोई विस्तारवादी नीति के साथ आप आगे बढ़ेंगे तो भारत आपके साथ खड़ा नहीं है और हम सक्षम है जवाब देने के लिए। क्या रवैया रहा चीन का?
देखिए, अगर आप चीन का रवैया देखें तो पिछले कुछ महीनों से जब से पूरा स्टैंड ऑफ शुरू हुआ है कोई ज्यादा चेंजेस नहीं आए हैं, बल्कि सबसे बड़ा स्टैंड ऑफ हुआ है, लंबा स्टैंड ऑफ हुआ है भारत और चीन के बीच में। इससे पहले हमने देखा था 2017 में डोकलाम में जो इंसिडेंट हुआ था वो सिर्फ 2 महीने चला था, उसके बाद कहीं ना कहीं एक तरफ से चेंजेस आए थे।
जी
पर ऐसे लग रहा है कि चाइना को लग रहा है कि एक उनका मोमेंट ऑफ रेकनिंग आया है ग्लोबल सिचुएशन देखते हुए, कैसे कोविड क्राइसिस आया हुआ है, और भारत के साथ नहीं और भी देश जो उनके मुल्क है, जो उनके वो पड़ोसी मुल्क है, जापान की बात कर लें, ताइवान की बात कर लें, उनसे भी काफी एग्रेसिव है। तो लगता है ग्लोबल कोऑर्डिनेटेड एक्शन की आवश्यकता पड़ सकती है और उसके लिए कहीं ना कहीं भारत और उसके साथ लाइक माइंडेड डेमोक्रेसी उस पर काम कर रहे हैं। पर चाइना पे कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ा है, चाइना ऑन the ground कोई उनने मूवमेंट नहीं दिखाई है।
इस मीटिंग का कोई असर होगा? पहले भी 7 बार, 1 2 3 बार नहीं, 7 बार मीटिंग हो चुकी है, 8वें दौर की वार्ता है ये।
जी, ये तो बड़ा सवाल है क्योंकि क्या असर होगा ये हमने देखा है कि ये सवाल हर मीटिंग के बाद उठते हैं और कोई चेंजेस नहीं होते हैं। इस बार कोई चेंजेस होंगे या नहीं होंगे वो देखने वाली बात है, पर ये तय है कि ये जो विंटर्स थी जिसका डर था कि विंटर्स आ जाएंगी और वो अपनी मूवमेंट चेंज कर लेंगे, विंटर्स आ चुकी हैं उस इलाके में।
बिल्कुल सिद्धांत, आपको रोकूंगी। चीन मामलों के जानकार श्रीकांत हमारे साथ फोन लाइन पे जुड़ चुके हैं। श्रीकांत जी, यहां सीडीएस bipin rawat ने स्पष्ट कर दिया है कि इस बार कोई भी किसी भी तरीके का समझौता भारत बर्दाश्त नहीं करेगा। उम्मीद करें कि चीन को और साथ ही पाकिस्तान को यह भाषा समझ में आएगी अब, यानी कि भारत आर पार के मूड में है।
जैसे कि रक्षा मंत्री ने कहा कि हम कोई ये सॉवरेंटी इश्यूज पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होंगे।
जी।
विदेशांग मंत्री ने एक हफ्ते पहले जो कहा कि डिसएंगेजमेंट और डी एस्केलेशन प्रोसेस के लिए उन्होंने कोशिश कर रहे हैं, तो इससे लग रहा है कि जो आठवां दफा जो डिस्कशन हो रही है सीमा विवाद के तरफ, तो इसमें कोई मुझे नहीं लग रहा है कि कोई समझौता नहीं होगी, क्योंकि चीन ने अभी तक कोई कंप्लीट डिसएंगेजमेंट नहीं कर पाए।
जी। सर, चीन तो हर बार बातचीत के लिए राजी होता है, हर बार टेबल पे आता है और जाते ही फिर किस तरीके की विस्तारवादी नीति के साथ वो आगे बढ़ता है। अरुणाचल प्रदेश में भी देख ले, रेल लाइन बिछाने के लिए वो तैयार है अपने हिस्से में, किस तरीके से आगे बढ़ रहा है ये देखा हमने।
साथ साथ हाँ, तो ये जो डिस्कशंस जो है, ये बॉर्डर डिस्कशन, ये अभी तक कुछ इसमें से कोई नतीजा नहीं निकला है।
जी जी, तो आज की बॉर्डर डिस्कशन में आपको लगता है कोई नतीजा निकलेगा? क्योंकि बार बार चीन तो आ जाता है बातचीत करने के लिए।
सातवां राउंड में उन्होंने कहा है कि हम उनका जो आर्टिलरी और टैंक रेजिमेंट्स को थोड़ा सा आगे निकाल देंगे, लेकिन इससे भी कुछ फायदा नहीं होगा क्योंकि वो दोबारा वो रीडिप्लॉय कर सकते हैं वो।
हिंदुस्तान की शर्तों को इतनी आसानी से मानेगा चीन?
तो नहीं कि अभी।
जी श्रीकांत जी, आप अपनी बात पूरी कीजिए। तो चलिए, इनसे लगता संपर्क टूट गया, लेकिन सीधे तौर पे जो मेरा सवाल था कि क्या इतनी आसानी से भारत की शर्तों को चीन मान लेगा, उन्होंने सीधे एक शब्द में ये कह दिया कि नहीं, वो नहीं मानेगा। और यही चीज पिछले 7 दौर की वार्ता में हमने देखा भी है, खुद इनवाइट करता है, बातचीत के लिए आगे आता है और उसके बाद किस तरीके की हरकतें चीन करता रहता है वो हमने देखा है। LAC हो या एलओसी हो, भारत दोनों सीमाओं पर नजर बनाए हुए हैं और दोनों जगह एक साथ निपटने के लिए सक्षम है, चाहे भारत के रक्षा मंत्री हो, सीडीएस हो। उन्होंने ये इन बातों को स्पष्ट किया है कि ऐसा कोई भ्रम ना पाले, ना LAC पर चीन ना एलओसी पर पाकिस्तान। तो अब ये नया भारत है और घर में घुस करके मार चुका है। बार बार इस बात को दोहराने की जरूरत नहीं है, कहने की जरूरत नहीं है, लेकिन पाकिस्तान को याद दिलाना इसलिए पड़ जाता है क्योंकि पाकिस्तान जिस तरीके से इस वक्त अपने आका चीन के दम पर उछलने की कोशिश कर रहा है, एलओसी पे तनाव जैसे बढ़ा रहा है, उसको देखते हुए यह दोहराने की जरूरत जरूर पड़ जाती है कि पाकिस्तान ना भूले वो सर्जिकल स्ट्राइक और ना भूले वो एयर स्ट्राइक। एक छोटा सा ब्रेक, लौटेंगे फौरन, आप देखते रहिए ZEE Hindustan.
सफर में हो या घर पर, अब होगी हर खबर आपकी हथेली पर। ऐप स्टोर पर जाएं और डाउनलोड करें ZEE Hindustan ऐप। 5 भाषाओं में चुनें अपनी पसंद की भाषा। ZEE Hindustan के लाइव टीवी पर कीजिए क्लिक और देश दुनिया की हर खबर पर रखिए 24 घंटे अपनी नजर।